the product of two numbers is 2160 and their HCF is 12 and you have to tell about the possible pair of numbers कि वो दो number कौन-कौन से कौन देखते हैं कि ऐसे कौन-कौन से number है जो हो सकते हैं ठीक है हम सबसे पहले देखते हैं कि दो number का जो product होता है वो होता किया है what is the product of two numbers आपको पता होगा कि product of two numbers is LCM क्रॉस HCF ओके तो हम लोग देखते हैं कि जो product of two numbers है यह दिस 2160 and LCM और HCM तो पता नहीं है तो LCM छोड़ देते हैं HCF है हमारे पास 12 ठीक है तो अब देखते हैं 12 क्योंकि इधर multiply है इधर जब हम लोग divide करेंगे क्योंकि यह 2160 है जो की 6 का Q है आप लोग को पता होगा 6 cross 6 cross 6 into 10 इसे लिख सकते हम लोग जब इस 12 से आप इसे cross करेंगे तो 12 से क्या जागा 6 2 जा और 2 3 जा यह विल गेट 180 क्याएगा 180 जो भी क्या है LCM ओफ दो नमबर मुझे पता है कि LCM ओब इस तो नमबर मस्ट भी क्या होगा जो भी आप देखिए जैसे 184 हमेशा क्या होता है कि कि LCB नमबर को जो multiple होता है यह लिस्ट कॉमन मल्टिपल जो HCM है HCF जो LCM है list common multiple यह हमेशा ही उस नमबर से बड़ा ही होता क्योंकि multiple है यह तो उसके बराबर हो गया उससे बड़ा हो लेकिन जो है मुझे पता है कि जो हमारा LCM आया है that is 180 जबकि यह जो पहले इसमें जो उप्षन है एक नमबर है 184 जो कि नहीं हो सकता ठीक है दूसरा जो उप्षन है B में that is 185 यह भी नहीं हो सकता क्योंकि जो LCM है उस दो नमबर का LCM जो है उससे दोनों नमबर में से कोई बड़ा नहीं हो सकता है तो उसके बड़ाबर हो सकता LCM तो उससे बड़ा नहीं हो सकता अब देखते हैं क्या है कि 36 and 60 इसका जो LCM है वो 180 आएगा नहीं कि यह answer हो सकता है 36 लेकिन 35 और 60 का LCM नहीं आएगा कि यह भी नहीं हो सकता 180 नहीं हो सकता इसका LCM तो यह भी नहीं होगा तो एंसर होने चे कुंसा 36 and 60 is possible pair of that number okay let's move to another question अब दूसरा question देखते हम लोग तो गोल रहा है the largest six digit number which is divisible by 198 if the digits are rearranged even then the number will be divisible by क्या कह रहा है question में question में कह रहा है कि six digit का largest number आपको बता होगा की six digit का जो smallest number है वुशे हम लोग लेखते one zero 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 जो कि एक लाग होगा ठीक है तुम्हें लेकिन जाब हम लोग six digit largest number की बात करते हैं so largest number होगा nine largest number होगा हमारे पास nine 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 and six ताम यह है अब क्या है कि देखिए यदि कोई भी number है आपकोई भी नम्मर लेते हैं लड़े और वो डिविजिवल किसे 198 अब हम लोग देखते कि 198 में क्या है जब आप यह दोनों को एड करेंगे तो यह विल गेट 9 एंड इस जो इसका जो डिजिट सम होगा तो किसी भी संख्या का जब डिजिट सम नाइन होता है नहीं कि नहीं कि 198 इस डिविजिवल वा नाइन यह कर जाता है इससे पता चल रहा है कि 198 का एक जो फेक्टर है और 198 से कोई चीज यह दी डिविजिबल है तो ओब्यस सी बात है कि 9 को 3 क्रॉस 3 लिख सकते हैं तो ओब्यस सी बात है कि और अर्यल इंसर मस्ट वी 3 4 जो है 3 से वह इसको कि चेंज कर देंगे तब क्योंकि जो 3 है और 9 है यह डिजिट सम पे डिपेंड करता है कि पर करता है बदिजिट सम कि डिविजिवल वहको कि नहीं होगा कि लेट यह का देपेंड सम त Gospel कि G Julie कर देंगे इधर से इधर इधर से इधर तो भी मुझे पता है कि digit sum will be same और digit sum जब same रहेगा तो वो नमबर तीन यान्नों से divisible होगा अब दिखते हैं लोग question is the price of sugar increased by 25% what percent should a family decrease the consumption of sugar so that their expenditure on sugar remains the same अब देखिए ऐसे question में क्या होता है कि क्या कह रहा है कि 25% बढ़ गया है 25% बढ़ने का मतलब क्या है कि यदि कोई चीज 4 है sorry 1 by 4 कोई चीज यदि 4 है तो उसमें क्या हो को 1 का increment होगे 5 हो गया और क्योंकि 4 का 1 परसेंट क्या होगा यह 24 का 1 जो है यह 25% होगा जो 1 है इसमें क्या है कि जब जोड़ेंगे तो आजाएगा 5 लेकिन अब मुझे क्या करना है कि मुझे रहना है जब कर लोग क्या वाट कर रहे है तो क्या हो रहा है में बेस वैलु अपना क्या 5 फाई बेस व लू 5 में talked इतना कम किया आप एक मैनस किया है यह आजाएगा 1 divided by 5 और 1 by 5 किसके पर आउड़ हो दाट इस 20 परसंट what is 1 by 5 is 20 परसंट तो आर एंसर मस्ट भी 20 20 परसंट 20 परसंट एंसर होगा हमारा next question है is income is 60 60 परसंट more than the B's income and B's income is A का जो income है that is दख लिएजे A का income जो 60 परसंट more than है किससे B से जबकि जो B का income है 75% more than the C income and C's income is 20% less than the D's income अब दिखें सारी कहानी A का relations B से दिया है ठीक है A का relation किससे दिया है B से B का किससे दिया है C से C का किससे दिया है D से लेकिन क्या है कि इन चारों के बीच में salary में कुछ न कुछ समन्ध है लेकिन जो D की salary है देख लिए जिस question में यह already हमारे पास दिया है D salary is 20,000 कितना है 20,000 क्योंकि हमें पता है कि D का जो salary है 20,000 है और इससे कितना कम है 20% less है और C C की salary 20% less है आपको पता है कि 20,000 का 50% आएगा 10,000 25% आजाएगा 5000 इसको कभी बिमलोग आधा और आधा का आधा करते जाएगे तो हमें पता चल जाएगा लेकिन मुझे चिए इसका 80% 80% चिए मुझे तो मैं सिधा सिधा 20,000 और इसका क्या कर दूँगा 80% जब इस 16,000 तो मुझे पता चलेगे कि C की salary कितना होने चीए, C की salary होने चीए, 16,000 तीक है आप B की बात करते है, B की salary और C के salary में क्या समन दिया हुआ है, बोल रहा है कि B's income is 75% more than, 75% more than the C's income, अब C का income कितना है, C का है 1600, 1600 का जो 25% होता है, अब 75% बात करो मैं, तो 25% जो 4000 होगा, य कि 3 by 4, क्या करूँगा मैं, 3 by 4 of कितना, 16,000, 16,000 का 3 by 4 करूँगा, तो 4 से होगा पिसे जब करेंगे, cut तो यह आजाएगा आपके पास, सिरह सिरह 4,000, 4000 into 3000, you will get 12,000, कितना हैगा, 12,000, तो इसका जो 75% है, किसके बात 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 करेंगा, और जब इसको आप 12,000 एड करेंगे, क्योंकि आपको 175% चीए आपको, 175% चीए आपको, तो you will get, अभी जब मैं इसको 12,000 और 16,000 को एड करूँगा, तो मुझे मिलेगा 28,000, कितना मिलेगा, 28,000, तो 28,000 किसकी सेल्ली होगी, B की सेल्ली होने चीए, B के इंकम होगा, 28,000, अब B का 28,000 है, लेकिन मुझे क्या पता जाल रहे है, कि जो, एक ही सेल्ली है, वो, 160%, किसके, 160%, एक ही, B की सेल्ली की तो, B की सेल्ली कितना है, ट्वैंटीट थाउजं, B की सेल्ली होगी 28,000, अठीका, जब आप इसे करेंगे, मल्टिप्लाइ करेंगे, तो, आपको आएगा, 16,000 इंटु 28,000 जब करेंगे, फिर, 16, यह आजाएगा आपते पस पुट्टिपोर और डबल जिरो तो और एंसर मस्त भी क्या हैगा पूर पूर एट डबल जिरो इस विल बीड एंसर आर लास्ट